Wish you a very good morning everyone. Welcome to IAS point. This is Dipali. हमारी economics की क्लास पर काफ़ी दिन से ब्रेक लगा हुआ था, है ना? तो एक्चुअली क्या हुआ था ना कि मेरी तबीयत थोड़ी ठीक नहीं थी और इसलिए मैं क्लास नहीं ले पा रही थी। तो आप लोग तो ये भूल ही गए होंगे कि हम लोग क्या पढ़ रहे थे। किस किस को याद है कि हम क्या पढ़ रहे थे और हम क्या पढ़ने वाले हैं आप? चलिए, जिसको याद है वो बहुत अच्छी बात है, और जो लोग वीडियो को आज पहली बार देख रहे हैं और या जो लोग भूल गए हैं कि हम क्या पढ़ रहे थे, तो हम एक बार याद कर लेते हैं। हम लोगों ने चैप्टर टू जो हमारा था, हमारा चैप्टर टू क्या था? उपभोक्ता के व्यवहार का सिद्धांत। हमने इस चैप्टर को स्टार्ट कर दिया था। उसके बाद हमने उपयोगिता को समझा था, ठीक है। उसके बाद हमने क्या समझा था? उसके बाद हमने क्रमवाचक उपयोगिता, गणनावाचक उपयोगिता, इनको समझा था। उसके बाद हमने सीमांत उपयोगिता को समझा था और फिर हमने अधिमान मानचित्र को पढ़ा था, है ना। ये सब हमने कवर कर लिया था। और आज का जो हमारा जो टॉपिक है, आज का हमारा टॉपिक क्या है? आज का हमारा टॉपिक है अनधिमान वक्र की आकृति। यानी जो अनधिमान वक्र होता है उसकी आकृति किस तरह की होती है, और हमको इस टॉपिक में पढ़ना है अनधिमान वक्र की आकृति। सॉरी फॉर डिस्टर्बेंस। अब हम इसको कंटिन्यू स्टार्ट करते हैं, ठीक है। उल्लेखनीय है कि हासमान सीमांत प्रतिस्थापन का नियम अनधिमान वक्र को उद्गम के प्रति उत्तल बना देता है। ये उल्लेखनीय है कि जो हासमान सीमांत प्रतिस्थापन का नियम होता है वो अनधिमान वक्र को उद्गम के प्रति कैसा बना देता है? उत्तल बना देता है। अब क्यों बना देता है? तो एक अनधिमान वक्र बनाकर जांच कीजिए। एक अनधिमान वक्र की यह अति सामान्य आकृति है, लेकिन पूर्ण स्थापन वस्तुओं में सीमांत प्रतिस्थापन दर नहीं गिरती है, यह समान रहती है। एक उदाहरण लेते हैं। जैसे हमने एक एग्जाम्पल ले लिया, ठीक है, हमने एक एग्जाम्पल ले लिया। आपको क्या करना है, टू पॉइंट थ्री, सॉरी इसमें गलती से ये गलत छाप दिया इन्होंने, टू पॉइंट थ्री नहीं, यहाँ पर टू पॉइंट फोर होना चाहिए, है ना। हमको ये टू पॉइंट फोर डायग्राम को देखते हुए इस वाली सारणी को बनाया है इन्होंने, गलती से उनसे मिसप्रिंट हो गया होगा। तो चलिए टू पॉइंट पहले आप फोर देख लीजिए। इसमें क्या हो रहा है, पाँच रुपये के नोटों की संख्या यहाँ पर दी है one two three and four, ठीक है। और यहाँ पर क्या दिया है, पाँच रुपये के सिक्कों की संख्या फाइव सिक्स सेवन और एट। और इसका ग्राफ कैसा बन रहा है, सीधा, ठीक है, बन रहा है ना, ए बी सी डी, ठीक है। ये तो आपने देख लिया डायग्राम, ठीक है, नॉर्मली दिखा रही हूँ अभी, बाकी मैं आपको आगे समझा दूंगी। तो यहाँ पे क्या बताया है, पाँच रुपये के नोटों की संख्या, ठीक है, तो कैसे हमको बताई है, वन टू थ्री फोर, ठीक है, ये दी हुई है यहाँ पर। इसके बाद में पाँच रुपये के सिक्कों की संख्या कैसी दी है हमको, फाइव सिक्स सेवन एट, ठीक है। ये है पाँच रुपये के सिक्कों की संख्या, तो ये हमने यहाँ पे लिख ली फाइव सिक्स सेवन एट, ठीक है। और फिर सीमांत प्रतिस्थापन दर, ठीक है, एक अनुपात एक, एक अनुपात एक, एक अनुपात एक है, ठीक है। ये तो आपको नॉर्मली उन्होंने बता दिया। यहाँ इन सभी संयोगों के बीच जब तक कि पाँच रुपए के सिक्के तथा पाँच रुपए के नोटों का योग वही रहता है। अब यहाँ क्या हो रहा है, सभी संयोगों के बीच पाँच रुपए के सिक्के और पाँच रुपए के नोटों का योग वही रहता है। देखो पाँच रुपए का सिक्का हो या पाँच रुपए का नोट हो, उसका योग तो वही रहेगा। जैसे आप, हम एक एग्जाम्पल अपने ऊपर ले लेते हैं, जैसे हमारे पास पाँच रुपए हैं, ठीक है। अब वो पाँच रुपए का आपके पास सिक्का हो या नोट हो, आपको दुकान पे जाना है, जैसे एक मान लीजिए आपको क्या लेना है, चॉकलेट लेनी है, आप पाँच रुपए का नोट दो दुकान वाले को या उसे पाँच रुपए का सिक्का दो, बात तो एक ही है, ठीक है। उपभोक्ता तटस्थ है, ठीक है। तो इन सभी संयोगों के बीच जब तक कि पाँच रुपए के सिक्के तथा पाँच रुपए के नोटों का योग वही रहता है, उपभोक्ता तटस्थ है, तब उपभोक्ता तटस्थ होता है। उपभोक्ता के लिए इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि उसे पाँच रुपए का एक सिक्का मिले अथवा पाँच रुपए का नोट। तब जो उपभोक्ता होता है वो तटस्थ होता है, यानी सेटिस्फाइड होता है। उपभोक्ता को कोई फर्क नहीं पड़ता है कि वो पाँच रुपए का सिक्का है या फिर नोट है, पाँच रुपए मिलने चाहिए, नोट मिल जाए या सिक्का मिल जाए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसलिए इस बात का विचार किए बिना कि उसके पास पाँच रुपए के कितने नोट हैं, उपभोक्ता पाँच रुपए के एक नोट के बदले केवल एक पाँच रुपए का सिक्का त्याग करेगा। तब क्या करेगा उपभोक्ता, इस बात को ध्यान में नहीं रखेगा वो कि उसके पास पाँच रुपए के कितने नोट हैं या कितने सिक्के। वो क्या करेगा, पाँच रुपए के नोट के बदले वो सिक्के को करेगा, ठीक है, और एक पाँच रुपए का सिक्का त्याग करेगा। यानी जब वो पाँच रुपए का नोट का त्याग करेगा तो उसके लिए वो पाँच रुपए के सिक्के का त्याग करेगा। इसलिए उपभोक्ता के लिए ये दोनों वस्तुएं पूर्ण प्रतिस्थापन है। तो ये उपभोक्ता के लिए दोनों वस्तुएं कैसी हो गई, पूर्ण प्रतिस्थापन, है ना। और इनको प्रदर्शित करने वाला अनधिमान वक्र एक सीधी रेखा होगी, और अनधिमान को प्रदर्शित करने वाली, मतलब इसको हम बोलते हैं अनधिमान, और इस अनधिमान वक्र को प्रदर्शित करेगी वो एक सीधी रेखा प्रदर्शित करती है, ठीक है। पाँच रुपए का सिक्का हो, ठीक है, यहाँ पे तो नोट दिए हैं वन टू थ्री फोर, ये हो गए पाँच रुपए के नोट, यहाँ दे दिए सिक्के, ठीक है। तो इनको अगर वो यहाँ से पाँच रुपए के नोट को निकालता है तो यहाँ से वो पाँच रुपए के सिक्के का त्याग करता है। फिर अगर वो पाँच रुपए का एक और नोट निकालता है तो पाँच रुपए के सिक्के का त्याग करता है। अगर वो नोट पाता है तो वो सिक्के का त्याग करता है। तो इनकी अनधिमान वक्र की जो रेखा होगी वो कैसी होगी, सीधी होगी, ठीक है। आपको इसमें ज़्यादा डीपली जाने की ज़रूरत नहीं है, ये न्यूमेरिकल न्यूमेरिकल जैसा पोर्शन है, मैथमेटिक पोर्शन है, हमको हमें इसमें डीपली जाने की ज़रूरत नहीं है। इसको हम नॉर्मली समझ सकते हैं, बस कितना कि क्या क्या होता है, चीज़ों की डेफिनेशन कैसे किसको बताया जा रहा है, बस इतना हम लोग जान लें, हमारे लिए ये काफ़ी है, ठीक है। और अगर हम इसको डिटेल से पढ़ना चाहते हैं तो वो बात अलग है, लेकिन अभी हमको डिटेल्स में जाने की ज़रूरत नहीं है, अभी हम हम सिर्फ कंटेंट को पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो इतना हमारे लिए काफ़ी है।
तो चलिए, चित्र दो दशमलव चार में ये देखा जा सकता है कि उपभोक्ता उतने ही पाँच रुपए के सिक्के का त्याग करता है जब प्रत्येक बार उसके पास अतिरिक्त पाँच रुपए का नोट होता है। चित्र में हम क्या देख सकते हैं कि उपभोक्ता पाँच रुपए के सिक्के का त्याग करता है जब उसके पाँच पाँच रुपए का अतिरिक्त नोट होता है। पूर्ण प्रतिस्थापन वस्तुओं का अनधिमान वक्र दो पूर्ण स्थापन वस्तुओं को प्रदर्शित करने वाली दो वस्तुओं की अनधिमान एक सीधी रेखा होती है। यानी जब दो, यानी पूर्ण प्रतिस्थापन वस्तुओं का अनधिमान वक्र, जो पूर्ण प्रतिस्थापन दो वस्तुएं होती हैं उनका अनधिमान जो वक्र होता है वो पूर्ण स्थापन वस्तुओं को प्रदर्शित करने वाली एक अनधिमान एक ही एक सीधी रेखा होती है। ठीक है, बात क्लियर हो गई होगी ये वाली। I hope कि आपको ये चीज़ समझ में आ रही होंगी। थोड़ा सा डिफिकल्ट है पर अगर आप अच्छे से समझते हैं, कंसंट्रेशन रखते हैं तो आपको अच्छे से समझ आ जाएंगी। अब देखिए यहाँ क्या लिखा है, पूर्ण प्रतिस्थापन के लिए अनधिमान वक्र। दो वस्तुओं का अनधिमान वक्र जो पूर्ण प्रतिस-, पूर्ण स्थानापन्न होती है, एक सीधी रेखा होती है। जब कोई भी दो वस्तुएं जो कैसी होंगी, पूर्ण स्थानापन्न होंगी, ठीक है, और उन दोनों वस्तुओं का अनधिमान जब पूर्ण स्थानापन्न होती हैं और उन दोनों वस्तुओं का जो अनधिमान वक्र होता है वो हमेशा क्या होता है, एक सीधी रेखा होती है। ये आपको याद करने वाली बात है। इसमें पूरे पॉइंट में बस एक ही बात याद करने वाली आई है कि जब दो वस्तुएं होती हैं, अनधिमान वक्र होता है उनका, और जो पूर्ण स्थापन होती हैं तो उनका जो अनधिमान वक्र होता है वो एक सीधी रेखा होती है, ठीक है। और इसका फॉर्मूला होता है M R S is equal to del Y upon del X का mod is equal to minus one upon one is equal to one, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, माइनस वन रखेंगे ऊपर वाले का, यानी डेल वाई बराबर माइनस वन रख लेंगे और डेल एक्स बराबर रख लेंगे वन। तो जब इनको हम डिवाइड करेंगे तो आंसर हमारा क्या आ जाएगा, वन। आई होप कि आपको ये वाला टॉपिक समझ में आ गया होगा। अब देखिए नेक्स्ट है हमारा एक दिष्ट अधिमान। अब एक दिष्ट अधिमान क्या होता है, उपभोक्ता अधिमानों के विषय में ये मान लिया जाता है कि अगर किन्हीं दो बंडलों X by sorry X one X two और बाय वन बाय टू में X one X two bundle में कम से कम एक वस्तु हो और बाय वन बाय टू की तुलना में अन्य वस्तु की कम मात्रा ना हो, तो उपभोक्ता बाय वन बाय टू के बाद जाए एक्स वन एक्स टू को अधिमान देता है। अधिमानों के इस प्रकार को एक दिष्ट अधिमान कहा जाता है। यदि उपभोक्ता किन्हीं दो बंडलों में से उस बंडल को अधिमान देता है जिसे इन वस्तुओं में से कम से कम एक वस्तु की अधिक मात्रा हो और दूसरे बंडल की तुलना में दूसरी वस्तु की भी मात्रा ना हो, तो इसको कौन सा मान कह सकते हैं, एक दिष्ट अधिमान। देखिए आप अच्छे से समझिएगा, यहाँ पे पहले एक बार ये भी पढ़ लीजिए। अनधिमान वक्रों का एक परिवार तीर दिखाता है कि उच्च अनधिमान वक्र पर बंडल नीचे अनधिमान वक्र पर बंडलों की अपेक्षा पसंद किए जाते हैं।
देखिए, पहली चीज़ तो ये है कि क्या है, उपभोक्ता अधिमानों के विषय में ये मान लिया जाता है, ये होता ना, ये माना जाता है, ठीक है। हम ये मान लेते हैं कि अगर किन्हीं दो बंडल, हमारे पास दो बंडल है, एक्स वन एक्स टू और बाय वन बाय टू, ठीक है, ये हमने माना है कि हमारे पास दो बंडल हैं, एक्स वन एक्स टू और बाय वन बाय टू। इनमें क्या होगा, x one x two bundle में कम से कम एक वस्तु हो, जो x one x two bundle है उसमें कम से कम एक वस्तु होगी, ठीक है, और बाय वन और बाय टू की तुलना में अन्य वस्तु की कम मात्रा ना हो, और बाय वन और बाय टू की तुलना में वस्तु की मात्रा कम ना हो, तब क्या होगा, उपभोक्ता बाय वन बाय टू के बजाय एक्स वन एक्स टू को अधिमान देता है। तब उपभोक्ता वाई वन बाई टू की जगह पर क्या करेगा, एक्स वन एक्स टू को अधिमान देगा। अधिमानों के इस प्रकार को एकदिष्ट अधिमान कहते हैं और अधिमानों के इसी प्रकार को एकदिष्ट अधिमान कहते हैं। ये डेफिनेशन नोट कर सकते हैं आप अपने नोट्स में और याद कर सकते हैं। यदि उपभोक्ता किन्हीं दो बंडलों में से उस बंडल को अधिमान देता है जिसे इन वस्तुओं में से कम से कम एक वस्तु की अधिक मात्रा हो और दूसरे बंडल की तुलना में दूसरी वस्तु की भी मात्रा कम हो, दूसरे बंडल की तुलना में दूसरी वस्तु की मात्रा कम ना हो, तो ऐसे मान को क्या कहते हैं, अधिमान। ऐसे मान को कहते हैं अधिमान एकदिष्ट, यानी कि एकदिष्ट अधिमान इसी को कहते हैं। तो इसके आगे का हम कल कंटिन्यू करेंगे। Thank you, take care.